सो क्लास एट्थ अपने टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग पढ़ेंगे sowing S O W I N G तो ये हमारा नया टॉपिक है। Sowing का मतलब होता है बीज। अभी तक हमने अब फ़ील्ड को तैयार कर लिया था। अब इस तैयार फ़ील्ड में हम क्या करने हैं? बीज डालने हैं, बीज बोने हैं। देखिए, किसान किस तरह के बीज को प्रेफर करते हैं? किसान उन बीजेस बीजेस को प्रेफर करते हैं जो क्या देते हैं? जो एक तो हेल्दी होते हैं और जो हाई यील्ड देते हैं। यील्ड माने पैदावार। तो जिनकी, जिनसे अच्छी पैदावार होती है, जो अच्छी क्वालिटी के बीज होते हैं, उन्हीं को प्रेफर किया जाता है फार्मर्स के द्वारा। एक छोटी सी मेथड होती है अच्छे बीज को सेपरेट करने की। इसके लिए क्या कर सकते हैं, एक बीकर में आधा पानी भर लें, उसमें बीजों को डाल दें, तो जो बीज तैरने लगेंगे वो बीज क्या होंगे? वो बीज अनहेल्दी बीज होंगे, यानी कि उन बीजेस में क्या होंगे? डैमेज्ड सीड्स होंगे, क्योंकि वो क्या होंगे? तो तैरेंगे कौन से बीज? जिन बीजेस में हवा भरी होगी, एयर चली गई होगी। एयर कब जाएगी? जब उन्हें कीड़ों ने खा दिया होगा या वो हॉलो हो गए होंगे। हॉलो हो गए होंगे तो उनकी डेंसिटी कम हो जाएगी और वो <coughs> ऊपर पानी में तैरने लगेंगे। तो ये एक मेथड है अच्छे सीड्स को और ख़राब सीड्स को सेपरेट करने की। अब बड़े फील्ड्स में सीड्स को बोते कैसे हैं? बड़े फील्ड्स में सीड्स को बोने के दो तरीके हमारे पास। एक हमारा है ट्रेडिशनल टूल्स। ट्रेडिशनल टूल्स में क्या होता है, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक कीप की तरह का स्ट्रक्चर है, जिसमें से एक पाइप निकला हुआ है। ये एक कीप है, कीप में से एक पाइप निकला हुआ है। अब जैसे जैसे आप ये हल चला रहे हैं, उसके पीछे पीछे क्या करते हैं, इसमें सीड्स डालते जाएँगे और ये सीड्स भी क्या होगा, एक ही लाइन में सीड्स बोते जाएँगे। तो इस तरह से सीड्स इस लाइन में बोते रहेंगे। यहाँ डिफरेंट लाइंस में हल चलते हैं, डिफरेंट लाइन में सीड्स बोते जाते हैं। ये तो हो गई हमारी <coughs> पुरानी ट्रेडिशनल मेथड। बट बहुत बड़े बड़े फील्ड्स हैं, तो बड़े फील्ड्स को बोने के लिए अब क्या आते हैं, कुछ इक्विपमेंट्स आते हैं। अब इस इक्विपमेंट को देखेंगे तो ये क्या है, सीड ड्रिल। इसमें क्या है, इसमें भी ऊपर से एक पाइप तरह का स्ट्रक्चर है, यहाँ से हम सीड्स डालते हैं और ये सीड्स क्या होता है, इसमें क्या फ़ायदा है <laughs> कि बहुत सारे सीड्स एक ही साथ बोए जा सकते हैं और ये सीड्स जो हैं इक्वी डिस्टेंस में में रहेंगे, इक्वल डेप्थ में रहेंगे और दो लेयर्स के बीच में जो डिस्टेंस है वो भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। कैसे देखते हैं, ये इसके बीच की डिस्टेंस है। तो हर दो जो लाइन बनेगी सीड्स की, उनकी बीच की डिस्टेंस क्या रहेगी? सेम रहेगी। इनकी डेप्थ भी क्या रहेगी? सेम रहेगी। तो इक्वल डिस्टेंस रहेगी, इक्वल डेप्थ रहेगी। उसके बाद क्या होगा, एक लेयर इसको क्या करेगी, सीड्स डालेगी, दूस, दूसरा वाला प्लॉ क्या करेगा, इसको कवर करता चला जाएगा। तो अगर ये वाले यहाँ से सीड्स आ रहे हैं तो पीछे वाला मिट्टी को इसकी कवर करते जाएगा। तो ये इस तरह से ये डिज़ाइन किया जाता है, ये ऑटोमेटिक सीड। इससे क्या फ़ायदा होता है कि जब सीड्स इसमें बो देते हैं तो इसके ऊपर मिट्टी चले जाती है, तो मिट्टी चले जाने के कारण चिड़ियाँ इसको नहीं खा पाती है। This protects the seed from being eaten by the birds. तो चिड़ियाओं के खाने से ये सीड्स बच जाते हैं। इस तरह के ऑटोमेटिक इंस्ट्रूमेंट से क्या होता है, हमारा टाइम भी बचता है और हमारा लेबर भी बचता है। दूसरा, इक्वी डिस्टेंस में होने के <coughs> कारण ये एक दूसरे से डिस्टेंस में होने का इनको सफिशिएंट सनलाइट मिलती है, सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं और सफिशिएंट वाटर सॉइल से ये लोग एब्जॉर्ब कर पाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमने सीड्स बो जाती है। दूसरा क्या होता है, ओवर क्राउडेड भी नहीं होते हैं, यानी कि बहुत घने घने भी नहीं हो पाते और बहुत दूर भी नहीं रह पाते। सो, एक ये परफेक्ट डिस्टेंस में सीड्स की Sowing हो जाती है। Next topic is ours is adding manure and fertilizers. अब यहाँ पर एक ही चीज़ के दो टर्म्स हैं, एक है manure and second one is fertilizers. तो first we will discuss the difference between manures and fertilizers. Manures and fertilizers क्या है? मैन्योर्स हमने पहले भी पढ़ा है कि manures are organic components and fertilizers are man made in factories. So these are क्या? These are mineral nutrients that to be supplied to the crop plants. What happens? Uh, we as a human body also need nutrients to grow up. Similarly, plants also need sufficient amount of nutrients. So from where will they get the sufficient amount of nutrients? They will get it from, they will get it from soil. So this means the soil should be fertile. To make the soil fertile, we will use two different kind of fertilizers, that is called, uh, manure and fertilizers. Sorry. Manures and fertilizers. These are mixed with these, these manures and fertilizers are mixed in the soil and makes the soil fertile. The nutrients are then absorbed by the roots and supply to the leaves. So why do we need to have fertilizers and manures in the soil? See, continuous cultivation of crops makes the soil poor in nutrients. लगातार अगर हम सॉइल का यूज़ करते रहेंगे तो सॉइल के न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, धीरे-धीरे कम होने लगेंगे। हम लोग एक बार खाना खा लेते हैं तो क्या हमको खाने की ज़रूरत फिर पड़ती है? बार-बार हमको अपने शरीर के लिए न्यूट्रिएंट्स अप्लाई करने पड़ते हैं। तो सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो अगर एब्जॉर्ब हो जाएँगे तो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स क्या होने लगेंगे, कम होने लगेंगे। जो कमी होती है उसको पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, फर्टिलाइजर्स का यूज़ करेंगे। तो अगर सफिश-, अगर हम, तो इस तरह से हम इसको भी कह सकते हैं कि अगर हम इसमें फर्टिलाइजर्स का यूज़ नहीं करेंगे तो जो हमारे वीक प्लांट्स होंगे, insufficient manuring results in weak plants, तो कमज़ोर होंगे प्लांट। जिस तरह से कि अगर हम लोग भी सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स नहीं लेते हैं तो हमें भी वीकनेसेस होती हैं, कमज़ोरी होती हैं, डेफिशिएंसीज हो जाती हैं। उसी तरह से प्लांट्स को भी अगर प्रॉपर फूड नहीं मिलेगा या प्रॉपर, अ, सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे तो वो भी क्या होंगे, वीक प्लांट्स होंगे। मैन्योर्स क्या है, हमने पहले ही बोला है, manures are organic substance, they are formed performed by the decomposition of plants and animal waste. तो इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, खेत में एक पिट बनाते हैं बड़ा सा। उस पिट में सारे अपने, अ, जो हमारे गीला कूड़ा जिसको कहते हैं हम लोग, घर का बचा हुआ राश जो खाने से बच जाता है या चिक्कल, वो सब उस पिट में डालते जाते हैं, पत्तियाँ डाल देते हैं, उसमें पानी डाल देते हैं और वो धीरे-धीरे क्या होते हैं <coughs> डिकम्पोज हो जाते हैं। ये डिकम्पोजिशन के किससे होता है, ये डिकम्पोजिशन होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। इसके अलावा एक और मेथड होती है डिकम्पोजिशन की, जिसको होती, जिसको कहते हैं वर्मी कंपोस्टिंग। वर्मी कंपोस्टिंग क्या होती है, हमने क्लास सिक्स में पढ़ा था। ये होती है हमारी, ये होती है किससे, कीड़ों के थ्रू। वर्मी माने इंसेक्ट, वो कीड़े, जिस, जिसमें क्या होता है वर्मी कंपोस्टिंग। तो ये दोनों चीज़ें हम लोग क्लास सिक्स में पढ़ चुके। तो हमारा मैन्योर्स प्रिपेयर हो चुका है। इस मैन्योर को हम लोग कहाँ यूज़ करेंगे, अपने फील्ड में, जो हमारा खेत है उसमें यूज़ कर लेंगे। Okay, the second type of nutrients, nutrition which we supply are artificial nutrition that are man made. तो मैन मेड न्यूट्रिशंस में क्या है, कुछ एग्जांपल्स उसके हम देखते हैं। जैसे यूरिया आप लोगों ने कॉमनली सुना होगा, ammonium sulphate, super phosphate, potash, NPK, nitrogen, phosphorus, potassium, ये तीन चीज़ें एक साथ सप्लाई करता है। नाइट्रोजन के बारे में हमने कल भी पढ़ा था, लास्ट लेसन में, लास्ट, लास्ट टॉपिक में पढ़ा था कि नाइट्रोजन की सप्लाई क्या होती है, डायरेक्टली एटमॉस्फेयर से नहीं हो सकती है। इसके लिए हमको किसी इसके लिए हमको नाइट्रोजन फिक्सेशन करना पड़ेगा, या हम कह सकते हैं कि आ, ये फर्टिलाइजर्स के थ्रू हम इसको सप्लाई करेंगे। ठीक। अब क्रॉप्स जो हैं, किस तरह की क्रॉप्स? वीट, पैडी, मेज। अच्छे सप्लाई फर्टिलाइजर्स होंगे तो अच्छी क्रॉप्स हमारी ग्रो होगी। बट प्रॉब्लम क्या है कि सब इनके साथ, ये सप्लायर्स के साथ प्रॉब्लम्स ये हैं कि एक्सेसिव यूज ऑफ सब फर्टिलाइजर्स क्या करते हैं, पॉल्यूशन होता है। और बहुत ज़्यादा यूज़ करने पर क्या होता है, सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है वो भी क्या होती है, कम हो जाती है। एक्सेसिव यूज़ ऑफ फर्टिलाइजर्स करने पर सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाती है, उपज कम होने लगती है, वो सॉइल कहने सीधी सी बात है ख़राब होने लगती है। इसीलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि ज़्यादातर ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स का यूज़ करें। तो ये एक मेथड है ऑर्गेनिक सप्लायर्स का, <coughs> ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स का यूज़ करिए, जैसे गोबर की खाद, मैन्योर्स बना करके, ठीक है। इसके अलावा अगर इससे काम नहीं बन रहा है तो फिर आपको आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर्स का यूज़ करना ही पड़ेगा। इसके अलावा एक और मेथड होती है जो किसान अक्सर यूज़ करते हैं, जिसको कहते हैं हम क्रॉप रोटेशन। इसके नाम से क्लियर है कि क्रॉप रोटेशन, एक ही तरह की क्रॉप एक ही फील्ड में बार-बार उगाने से उसकी न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो क्रॉप रोटेशन में क्या करते हैं, क्रॉप रोटेशन में फार्मर्स क्या करते हैं कि अलग-अलग तरह की क्रॉप्स उगाते हैं। कुछ क्रॉप्स ऐसी होती हैं जो फर्टिलाइजर्स के लेवल को बढ़ाने का काम करती हैं। इनमें से एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, वो है पीस, यानी कि मटर। हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा भी था इसके बारे में। एक बैक्टीरिया होता है जिसको कहते हैं rhizobium bacteria. Rhizobium bacteria is present, are present in the nodules of root of leguminous plants. Leguminous plants कौन से? जैसे एग्जांपल दिया अभी हमने peas. They fix atmospheric nitrogen. जो हमने नाइट्रोजन फिक्सेशन की बात की थी वो यही है। ये एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन को ऐसे कंपाउंड में कन्वर्ट कर देते हैं जो सॉइल के साथ मिक्स हो जाते हैं और जिनको इजीली एब्जॉर्ब किया जा सकता है। तो ये लेग्यूमिनस प्लांट्स को उगाया जाता है। जैसे कभी पैडी उगा दी तो उसके बाद क्या कर दिया, लेग्यूमिनस प्लांट को बीज उगा दिया उस फील्ड में, तो उससे क्या होगा, उसकी जो नाइट्रोजन उस फील्ड में जो नाइट्रोजन की कमी हो रही होगी वो उसको पूरा कर देगा, कवर अप कर लेगा। ठीक है, तो इस तरह से हम दो तीन तरह से कुछ तरह से अपने सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा सकते हैं या उसको मेंटेन कर सकते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस देखेंगे, difference between fertilizers and manures बहुत क्लियर है। पहला तो पॉइंट है fertilizers are man made inorganic salts, inorganic salts ध्यान रहे, not an organic salts. Organic salts होते हैं जो कार्बन कंपाउंड्स होते हैं जिनमें कार्बन पाया जाता है, लेकिन ये इनऑर्गेनिक है, इनमें कार्बन नहीं मिलेगा। इसके बारे में डिटेल्स हम हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक क्या होता है। Manures is natural substance obtained by the decomposition of cattle dung and plant residues. ठीक है, कैटल डंग यानी कि गोबर जो हमको मालूम ही है, और प्लांट रेसिड्यूज जो प्लांट्स जो मर जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, जो पत्तियां हैं, जो डेड प्लांट्स हैं, डेड एनिमल्स हैं, उनसे क्या बनता है, मैन्योर बनता है। फर्टिलाइजर्स फैक्ट्रीज में होता है। Manure can be prepared in fields, वही एक हमने पिट बनाया था, vermi composting and all. And next is fertilizers does not provide any human humus to the soil. ये सॉइल में ह्यूमस प्रोवाइड नहीं करते हैं क्योंकि ये केमिकल्स हैं और ये डिजॉल्व हो जाते हैं तुरंत। Manure provided lot of humus to the soil. Fertilizers are rich in plant nutrients like nitrogen, phosphorus and potassium. NPK हमने पढ़ा था पीछे अभी, तो एनपीके डालेंगे तो नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम हमको तीनों ही एक साथ मिल जाएगा। मैन्योर्स क्या होते हैं? Manures are relatively less rich in plant nutrients. ये लेस रिच होते हैं बट सॉइल को नुकसान कम करते हैं, तो ज़रूरत हमको दोनों की ही पड़ेगी लार्ज स्केल में जब हम लोग प्रोडक्शन करते हैं। एडवांटेज क्या है ऑर्गेनिक्स के? The organic manure is considered better than fertilizers. Why? They enhance water holding capacity भी बढ़ाते हैं। They makes the soil porous due to exchange. और दूसरा क्या होता है, देखो जो मैन्योर्स हैं वो थोड़े मोटे होते हैं अगर हम ध्यान से देखेंगे, और जो फर्टिलाइजर होता है तो वो डिजॉल्व हो जाता है। डिजॉल्व हो जाएंगे तो वो सॉइल में पोरस करने का तो उनका कोई सवाल नहीं होता, लेकिन मैन्योर्स तुमने देखा हो गोबर की खाद क्या होगा, अगर मिक्स होगी तो क्या होगा, थोड़ी मोटे कर देगी अपनी सॉइल को। तो सॉइल को अगर तो सॉइल को क्या करेगी, परमानेंटली लूजन अप करेगी। लूजन अप करेगी तो क्या होगा, गैसेस इजीली पास हो जाएंगे, और इसके कारण क्या होता है, जो फ्रेंडली माइक्रोब्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंडली माइक्रोब्स अगर बढ़ेंगे तो डिकम्पोजिशन अच्छा होगा, मैन्योर्स अच्छे प्रोड्यूस होंगे further. They improve the texture of soil, soil के टेक्सचर को भी इम्प्रूव करते हैं। सो ये है हमारा आज का टॉपिक। अगले हम पढ़ेंगे इरिगेशन।